Hello everyone, welcome back to our YouTube channel. तो जैसा कि आप सबको पता है कि बहुत सारी यूनिवर्सिटीज़ में कॉलेजेस के एग्जाम्स चल रहे हैं। इस वीडियो में हम आप लोगों को बताने वाले हैं Durg University में BSc Final Year के जो पेपर हुए हैं उनके grammar के क्वेश्चन के सॉल्यूशन। देखिए जितने भी, अ, इंग्लिश के पेपर्स हो रहे हैं उसमें बहुत सारे grammar के क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। हम बात करें अगर कॉलेज की तो है ना, 20 से 25 grammar के क्वेश्चन पूछे जाते हैं। आप किसी भी स्ट्रीम के स्टूडेंट हैं तो grammar का क्वेश्चन है जो आपके लिए हेल्पफुल होने वाला है। वीडियो लास्ट तक जरूर देख लीजिए कि कैसे इन grammar के क्वेश्चंस को सॉल्व किया जाता है। अगर चैनल में न्यू है तो इस तरह के और भी इन्फॉर्मेटिव वीडियोस के लिए हमारा चैनल जरूर सब्सक्राइब कर सकते हैं। चलिए तो फिर वीडियो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन था grammar का, take blank umbrella with you to office it may rain any time. या ये क्वेश्चन है आर्टिकल का, इसमें यूज होगा ए एंड the use करना है, तो यहाँ पर हो जाएगा take an umbrella with you to the office it may rain any time. तो एन और द आ जाएगा फर्स्ट में। सेकंड देखिए, a dictionary on the shelf, इसमें भी आएगा a dictionary on the shelf is a quick reference for various meaning of word. ठीक है, अगला क्वेश्चन देखिए, अंकल करण टुक मोहन एंड, अच्छा ये बहुत ही, अ, इंटरेस्टिंग क्वेश्चन था। यहाँ पर स्टूडेंट्स को ना यूजुअली कंफ्यूजन होती है आई और मी में। तो देखिए ऑब्जेक्ट का प्लेस है तो ऑब्जेक्ट के प्लेस में आता है मी, अगर सब्जेक्ट का प्लेस होता तो आता आई। ठीक है, अगला देखिए तो यहाँ पर मी सही आंसर होगा। ठीक है, we are much stronger than, uh, blank at cricket, तो यहाँ पर हो जाएगा we are much stronger than them. यहाँ पर भी ऑब्जेक्ट आता है then के बाद, ठीक है, और डिग्री ऑफ कंपैरिजन में याद रखेगा तो ये आ जाएगा देम। अगला क्वेश्चन देखो, he is getting married, uh, blank Riya next month, तो he is getting married with Riya next month, with है ना, किसके साथ शादी होने वाला है, रिया के साथ, तो he is getting married with Riya. ठीक है, अगला क्वेश्चन है Gujarat suffers blank lack of water. जब भी सफर वाली बात आती है तो हम यूज करते हैं फ्रॉम का। ठीक है, Gujarat suffers from lack of water, Gujarat पानी की कमी से सफर कर रहा है या जूझ रहा है। ठीक है, अगर इस तरह के, अ, प्रीपोजिशन वाले क्वेश्चन में कई बार ऐसा प्रश्न आता है जिसमें डाइड शब्द आता है, है ना, ही डाइड, वह उसकी मृत्यु हो गई, तो उस केस में ऑफ यूज करते हैं। ही डाइड फ्रॉम कैंसर नहीं, ही डाइड ऑफ कैंसर, इस तरह के कोई कई बार क्वेश्चन आते हैं। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखो, I will go to the door blank I hear the bell. मैं डोर में के पास जाऊंगा कब, अगर मैं आवाज सुनता हूं तब, if I hear the bell. ठीक है, यदि मैं आवाज सुनता हूं बेल का तो अनलेस नहीं आएगा, अनलेस मीन्स होता है जब तक ऐसा नहीं होता, तो जब तक, अ, अगर यहाँ पास ये रहता I will, I will not go to the door, मैं दरवाजे के पास नहीं जाऊंगा, कब तक नहीं जाऊंगा, unless I hear the bell, जब तक मैं बेल नहीं सुनता तब तक। तो अगर नॉट आता तो अनलेस आता, लेकिन नॉट नहीं आया तो इस कारण से इफ आएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, blank you ring the bell the servant won't come, इसमें भी अनलेस या इफ बोला है तो यहाँ पर आ जाएगा अनलेस। ठीक है, तो ये हो जाएगा unless you ring the bell, जब तक आप बेल नहीं बजाते the servant won't come, servant नहीं आएगा। ये वाला सेंटेंस ना देखो, एक सेंटेंस के दो पार्ट्स होते हैं, अगर एक पार्ट्स ना नेगेटिव में है तो दूसरा पार्ट्स में अनलेस लगाना होता है, और एक पार्ट्स अगर पॉजिटिव में है तो दूसरे पार्ट को भी पॉजिटिव बनाने के लिए इफ लगाना होता है। ठीक है, ये कॉन्सेप्ट है इस, अ, क्वेश्चन का। ठीक है, अगला देखिए, Who wrote, who wrote the letter, ये भी पैसिव, एक्टिव पैसिव वॉइस के क्वेश्चन है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये डब्ल्यू एच वाला क्वेश्चन है, इसको पैसिव वॉइस में चेंज करना है ना। तो ये होता है बाय लगाकर चेंज करते हैं इसको शुरू में, by whom, by whom was the letter written, ये ऐसा हो जाएगा, ठीक है। By whom, by whom was the letter written, ठीक है, द लेटर रिटन, इस तरह से इसका आंसर हो जाएगा, by whom was the letter written, ठीक है। अगला क्वेश्चन है the rat was killed by the cat, easy है, तो ये हो जाएगा the cat was killed by the rat, ठीक है। द कैट वॉज तो वॉज ही रहेगा, किल्ड थर्ड फॉर्म रहेगा, हो जाएगा, ये सेकेंड है जो थर्ड हो जाएगा, थर्ड फॉर्म में भी किल्ड रहेगा, है ना। तो the cat the cat was killed by the rat, ये द रेट पीछे चला जाएगा, ठीक है। अगला question, she is very honest, तो इसका सुटेबल टैग बोला है क्वेश्चन टैग्स, तो क्वेश्चन टैग्स लगाने के लिए कुछ नहीं करना पड़ता, बस हेल्पिंग वर्ब में एन टी नॉट लगाओ और सब्जेक्ट को लिख दो, है ना। तो ये हो जाएगा she is very honest isn't she, ये क्या हो जाएगा इजंट शी, और ये क्वेश्चन मार्क लगता है लास्ट में, और ये इन्वर्टेड कॉमा में भी क्लोज रहता है, ठीक, इजंट शी हो जाएगा। लेकिन अगर नॉट लगा है तो नॉट नहीं लगाते, जैसे he is not very clever है तो ये सिर्फ हो जाएगा इज ही, ठीक है, क्या हो जाएगा इज ही, ये इसका सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखो, I am looking for someone, I am looking for someone blank I can trust, whom I can trust, जिसमें या जिस पर मैं विश्वास कर सकूं, ठीक है, ऐसे पर्सन खोज रहा हूं मैं, तो हुम आई कैन ट्रस्ट। अगला है the book blank you gave me is not very interesting, वह बुक जिसको आपने मुझे दिया, which you gave me, which you gave me, which आएगा, ठीक है, वो ज़्यादा इंटरेस्टिंग नहीं है। व्हाट अ ब्यूटीफुल गार्डन, ये क्या है देखिए, असर, इसको असर्टिव सेंटेंस में चेंज करने के लिए बोला है, ये एक्सक्लेमेटरी सेंटेंस में है, सेंटेंस पांच तरह के होते हैं, ठीक है, एक्सक्लेमेटरी में है, असर्टिव में चेंज करना है, तो असर्टिव मतलब सिंपल सेंटेंस, ठीक है, तो it is a beautiful garden हो जाएगा, it is a beautiful garden. अगला देखो, name the sound, name the sound made by horse, horse के द्वारा कौन सा साउंड, देखो साउंड मतलब वो जो आवाज़ करते हैं वो उसको क्या बोला जाता है। जैसे ये सेकंड क्वेश्चन अगर आप देखेंगे, लॉयन के द्वारा बोला गया, तो लायन जो आवाज़ करता है उसको क्या बोलते हैं, दहाड़ना, दहाड़ना मतलब रोअरिंग, रोअर आ जाएगा इसमें, और है ना लॉयन वाले में, और इसमें आएगा नी, ठीक है, N I sorry N E I G H, ये हो जाता है लॉयन इसका हॉर्स का, ठीक है, नहीं। अगला देखिए द मेजॉर, इसमें रोवर है ना, R O A R roar. चलिए अगला क्वेश्चन है the majority of tin food is blank in vitamin, ठीक है, तो यहाँ पर आ जाएगा डेफिशिएंट इन विटामिन, ठीक है, डेफिशिएंट और डिफेक्टिव है तो ऑप्शन नंबर पहला आएगा डेफिशिएंट। अगला क्वेश्चन है can I, can I have some butter on my bread, है ना, can I have some butter, अगर नेगेटिव इंटरोगेटिव होता है तो एनी आता है और पॉजिटिव में सम आता है, तो यहाँ पर आएगा some. I think we have run out of sugar, it is there any in that bowl, तो इसमें एनी आ जाएगा। Her solo performance was masterful, ठीक है, her solo performance was masterful आएगा। The giant was very selfish, तो क्वेश्चन टेक फिर से बोला है तो इसमें हो जाएगा वाजंट ही, वाजंट ही, ठीक है, वाजंट ही, याद रखिए। इसमें आ जाएगा, इसमें भी क्वेश्चन टेक है, इज ही, ठीक है, क्या आएगा, इज ही, क्योंकि नॉट इसमें ऑलरेडी लगा है तो यहाँ हो जाएगा इज ही, फिर क्वेश्चन टैग, ठीक है। अगला देखिए, that is the man who stole my watch, ये वो आदमी है जो मेरे घड़ी को चुराया था या जिसने मेरे घड़ी को चुराया था। हु आता है ह्यूमन बींग्स वाले में, ठीक है, और नॉन लिविंग थिंग्स होता है तो विच आता था, ठीक है। इसमें क्या है, जिसने मेरा घड़ी चुराया है वो आदमी है, तो यहाँ पर आ जाएगा who stole my watch. Did the noise frighten you, did the noise noise frighten you, इसमें चेंज करने हैं वॉइस, तो ये देखो वॉइस जब चेंज करते हैं तो ये इंट्रोगेटिव में तो ये डीड हो चेंज हो जाता है वॉज या वर में, तो हम यू को इधर लाएंगे तो ये वर हो जाएगा, तो ये क्या हो जाएगा, were you, were you frightened by the noise हो जाएगा। वर यू फ्राइटेंड मतलब ये थर्ड फॉर्म है, फ्राइटेंड बाय द नॉइस, ठीक है, क्या आप नॉइस के द्वारा डर गए थे, तो were you frightened by the noise हो जाएगा। यहाँ पर देखो नेम द वर्कर, नेम, अच्छा वर्कर का नेम पूछा है, तो देखो an blank is a skilled manual worker और क्राफ्टमैन, तो ये इस तरह के क्वेश्चन में आर्टिसन, ठीक है, artisan is a skilled manual worker और क्राफ्टमैन, ठीक है, आर्टिसन, ये इसका सही आंसर हो जाएगा। अगला देखिए, blank is a husband, अच्छा ये वाला क्वेश्चन थोड़ा सा क्लियर नहीं हुआ है, ठीक है, तो इसको छोड़ देते हैं। अगला क्वेश्चन देखो, has anyone seen a bunch of key, bunch of key, ठीक है, B U N C H, bunch of key, चाबी का गुच्छा। A blank of shouting people overturned vehicles, ठीक है, तो इसमें हो जाएगा a mob of shouting people, mob, mob means होता है लोगों का भीड़, ठीक है, गुस्साए हुए लोगों का भीड़, इस तरह से, तो mob, mob of shouting people. Next question देखो, लास्ट grammar का ये लास्ट क्वेश्चन था, इसके बाद वोकेबलरी का देखेंगे, ठीक है। When children get sick they run high temperature, they, ठीक है, तो ये तो ये grammar के पूरे। अब देखते हैं वोकेबलरी के क्वेश्चन, एंटोनिम्स सिनोनिम्स वाला। एंटोनिम्स ऑफ द फॉलोइंग बोला है, एंटोनिम्स मेजर का होता है माइनर, एम है ना, M I double N E R minor. Then का हो जाए नाउ, देन मीन्स तब, नाउ मीन्स अब। अनइवन का हो जाएगा इवन, एंशियंट का होगा मॉडर्न, सौरो का होगा जॉय, सौरो को क्या होगा, जॉय होगा, हैप्पी नहीं होगा। अगर यहाँ पर सैड होता तो हैप्पी आता, लेकिन सौरो का जॉय होगा। डिसेंट का हो जाएगा एसेंट, ठीक है, डिसेंट का क्या होगा, एसेंट, एसेंट मीन्स होता है आरोही क्रम और डिसेंट मीन्स होता है अवरोही क्रम, ठीक है, तो ये हो जाएगा एसेंट। सफिशियंट का होगा, हो होगा इनसफिशिएंट, ठीक है, सफिशिएंट मीन्स क्या होता है, पर्याप्त, और इनसफिशिएंट मीन्स होगा अपर्याप्त, इन बस लगेगा, ठीक है। तो इस तरह से कुल क्वेश्चन के आंसर। अगर आप bsc Final Year की स्टूडेंट है तो आप अपना क्वेश्चन मिला सकते हैं और देख सकते हैं कि आपके कितने सही हैं। चलिए तो फिर इस वीडियो में इतना ही। फ्रेंड अगर चैनल में न्यू है तो चैनल जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए। grammar के बहुत सारे अच्छे वीडियोस हम अपने चैनल में लाते रहते हैं और grammar में आपको हर एक तरह से इन फ्यूचर हम गाइड करते रहते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much watching.